साथियों, आजादी के आंदोलन में ओडिशा की, यहाँ के आदिवासी भाई बहनों की एक बहुत बड़ी भूमिका रही है। और मेरा तो एक और नाता यहां से है, गुजरात का दांडी और यहां का इंचुड़ी, दोनों को महात्मा गांधी और नमक सत्याग्रह से जोड़ते हैं। जब ऐसी पवित्र धरती पर हम खड़े हैं, तब एक बार फिर देश के लिए मरने मिटने वालों को याद करना बहुत सौभाग्य की पल होती है। तो ऐसे समय इन सभी महापुरुषों को याद करते हुए, शहीदों को याद करते हुए, इस महान परंपरा की रक्षा करने वालों को याद करते हुए दोनों हाथ ऊपर करके पूरी ताकत से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे वंदे। भाई और बहनों, ये उद्घोष इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि देश में कुछ लोगों को इससे भी तकलीफ होने वाली है। देश की सबसे पुरानी पार्टी के नेता मुझे कहते हैं कि modi भारत मां की जय से लोगों का अभिवादन क्यों करता है? साथियों, अभी मध्य प्रदेश में नई नई सरकार बनी है, उस सरकार की प्राथमिकता देखिए, और ये पूर्ण बहुमत जिनकर के नहीं आए हैं, उनकी प्राथमिकता देखिए और उसे समझिए भी। वहां की हंग असेंबली ने, कांग्रेस की जो सरकार बनी है, उसने आते ही सबसे पहला काम किया, वंदे मातरम पर हल्ला बोल दिया। एक तूफान मच गया। अब रास्ता खोज रहे हैं बचने का। दूसरा काम किया, लोकतंत्र की रक्षा के लिए इमरजेंसी जैसे अत्याचार के खिलाफ लड़ने वाले सेनानियों को वहां की सरकार की तरफ से जो पेंशन मिलता था, वो पेंशन भी कैंसिल करने का निर्णय करने की कोशिश हो रही है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने सभी राष्ट्रभक्तों की आवाज को धार दी।
जिसके चलते पहले उनको वंदे मातरम से जुड़ा आदेश वापस लेना पड़ा और अब इमरजेंसी के सेनानियों की पेंशन भी उनको बहाल करनी ही पड़ेगी।